Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ UKG class का EVs worksheet share करने जा रही हूँ। UKG में बच्चों को EVS में जिन जिन टॉपिक्स को पढ़ाया जाता है आज के वीडियो में हम उसे देखेंगे। तो शुरू करते हैं वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन है, match each body part with the function it does. यहाँ पर बॉडी पार्ट्स के पिक्चर दिए गए हैं और इनका क्या फंक्शन है, मतलब हम इनसे क्या काम करते हैं उससे इसे मैच करेंगे। जैसे आइज़ से हम क्या करते हैं, तो आइज़ से हम इनमें से टीवी को देखते हैं, तो आइज़ को टीवी से मैच करेंगे। ईयर से क्या कर सकते हैं, तो ईयर से बेल की आवाज़ को सुन सकते हैं, तो ईयर को बेल से मैच करेंगे। नोज़ से हम क्या कर सकते हैं, नोज़ से हम फ्लावर की स्मेल को सूंघ सकते हैं, तो नोज़ को फ्लावर से मैच करेंगे। टंग से हम क्या करते हैं, टंग से फ्रूट को टेस्ट कर सकते हैं, तो उसे फ्रूट से मैच करेंगे। हैंड से हम मॉपिंग कर सकते हैं, तो हम हैंड को मॉप से मैच करेंगे। Number two, fill in the blanks. I have dash eyes, तो यहाँ पर टू फिल करेंगे। I have two eyes. I have dash nose, I have one nose. I have dash ears, I have, यहाँ पर टू फिल करेंगे। I have dash hands, हमारे कितने हैंड्स हैं, तो हमारे टू हैंड्स हैं, तो यहाँ पर टू भरेंगे। I have dash legs, हमारे कितने पैर हैं, दो पैर होते हैं, तो यहाँ पर टू भरेंगे। I have dash tongues, हमारे पास कितने टंग हैं, वन टंग होते हैं, तो यहाँ पर वन फिल करेंगे। नंबर थ्री है, how does animal help us, match the following. Animals हमारी किस तरह से हेल्प करते हैं उससे मैच करना है। जैसे हेन से हमें क्या हेल्प मिलता है, हेन से हमें क्या मिलता है, तो हेन से हमें एग मिलता है, तो इसे एग से मैच करेंगे। गोट, गोट से हमें मीट मिलता है, तो इसे मीट से मैच करेंगे। डॉग से हमें क्या हेल्प मिलती है, डॉग हमें प्रोटेक्ट करते हैं। सीप से हमें वुल मिलता है, तो इसे वुल से मैच करेंगे। काव, काव से हमें मिल्क मिलता है, तो इसे मिल्क से मैच करेंगे। नंबर थ्री है, tick the living and cross the non living things. इसमें बच्चों को हम इस तरह समझाएंगे कि लिविंग थिंग्स उन्हें कहते हैं जो ब्रीथ करते हैं, मूव करते हैं, ग्रो करते हैं और ईटिंग फूड करते हैं, उसे लिविंग थिंग कहते हैं। मतलब कि जो सांस ले सकते हैं, जो चल फिर सकते हैं, जो बढ़ते हैं और जो खाना खाते हैं उसे लिविंग थिंग कहते हैं, और जो ये सब नहीं कहते करते हैं उसे नॉन लिविंग थिंग कहते हैं। जैसे यहाँ पर बॉल की पिक्चर है, तो ये ना तो बढ़ता है, ना सांस लेता है, ना मूव खुद से मूव कर सकता है और ना ही खाना खाता है, तो ये नॉन लिविंग थिंग है, तो इसे क्रॉस कर देंगे। ये फिश लिविंग थिंग है, ये ग्रो भी करती है, चल फिर भी सकती है, खाना भी खाती है और ब्रीथ भी करती है। इसी तरह से हट की पिक्चर है, तो हट नॉन लिविंग थिंग है, अम्ब्रेला नॉन लिविंग थिंग है, ट्री लिविंग थिंग है, बटरफ्लाई लिविंग थिंग है, Kite non living thing है, लेडीबग लिविंग थिंग है, बॉय लिविंग थिंग है, फैन नॉन लिविंग थिंग है। नंबर फाइव है match the following. National flag, national flag तिरंगा है तो इसे तिरंगा से मैच करेंगे। National fruit, national fruit mango है तो इसे मैंगो से मैच करेंगे। नेशनल ट्री, हमारा नेशनल ट्री बैनियन ट्री है तो इसे बैनियन से मैच करेंगे। नेशनल बर्ड, इंडिया का नेशनल बर्ड पीकॉक है तो इसे पीकॉक से मैच करेंगे। National river, national river Ganga है तो इसे गंगा से मैच करेंगे। National animal, national animal tiger है तो इसे टाइगर से मैच करेंगे। नेशनल फ्लावर लोटस, इसे लोटस से मैच करेंगे। नंबर सिक्स है match the animal to their young ones. Dog, dog का यंग वन है पपी, डॉग के बेबी को पपी बोलते हैं तो इसे पपी से मैच करेंगे। कैट, कैट के बेबी को किटन बोलते हैं तो इसे किटन से मैच करेंगे। काव, काव के बेबी को काफ बोलते हैं तो इसे काफ से मैच करेंगे। डक के बेबी को डकलिंग बोलते हैं तो इसे डकलिंग से मैच करेंगे। हेन के बेबी को चिक बोलते हैं तो इसे चिक से मैच करेंगे। शीप के बेबी को लैम्ब बोलते हैं तो इसे लैम्ब से मैच करेंगे। और लायन के बेबी को कब बोलते हैं तो इसे कब से मैच करेंगे। नंबर सेवन है match the animals to their home. Animals को उनके होम से मैच करना है। डॉग के होम को कैनल बोलते हैं, डॉग कैनल में रहते हैं तो इसे कैनल से मैच करेंगे। हेन, हेन के होम को कूप बोलते हैं तो उसे कूप से मैच करेंगे। लायन, लायन के होम को डेन बोलते हैं। रैबिट बुरो में रहते हैं तो उसे बुरो से मैच करेंगे। बी के होम को हाइव बोलते हैं तो उसे हाइव से मैच करेंगे। बर्ड नेस्ट में रहते हैं तो उसे नेस्ट से मैच करेंगे। आंट के होम को हिल बोलते हैं तो इसे हिल से मैच करेंगे। स्पाइडर के होम को वेब बोलते हैं तो उसे वेब से मैच करेंगे। हॉर्स अस्तबल में रहते हैं तो उसे अस्तबल से मैच करेंगे। नेक्स्ट है match the following. King of the jungle किसे कहते हैं, मतलब जंगल का राजा किसे बोलते हैं, तो जंगल का राजा लायन को बोलते हैं तो इसे लायन से मैच करेंगे।
लार्जेस्ट लैंड एनिमल कौन सा है? Elephant. Largest land animal elephant है तो उसे एलिफेंट से मैच करेंगे। फास्टर लैंड एनिमल मतलब सबसे तेज, ज़मीन पर सबसे तेज दौड़ने वाला जानवर चीता है तो उसे चीता से मैच करेंगे। किंग ऑफ द डेजर्ट मतलब मरुस्थल का राजा किसे बोलते हैं, तो उसे कैमल से मैच करेंगे। नेशनल एनिमल टाइगर है तो उसे टाइगर से मैच करेंगे।
क्वेश्चन नंबर नाइन है choose and write in the correct box. यहाँ पर फ्रूट्स और वेजिटेबल्स को एक साथ मिलाकर लिखा गया है और बच्चों को इन्हें आइडेंटिफाई करके अलग-अलग बॉक्सेस में लिखना है। तो यहाँ फ्रूट्स में हम लिखेंगे, जैसे यहाँ पर एप्पल है तो एप्पल फ्रूट है या वेजिटेबल है, तो एप्पल फ्रूट है तो बच्चे यहाँ पर फ्रूट में एप्पल को लिखेंगे। ब्रिंजल, ब्रिंजल वेजिटेबल है तो इसे वेजिटेबल वाले बॉक्स में लिखेंगे। पंपकिन, पंपकिन भी वेजिटेबल है तो इसे वेजिटेबल वाले बॉक्स में लिखेंगे। बनाना, बनाना फ्रूट है तो इसे फ्रूट वाले बॉक्स में लिखेंगे। मैंगो, मैंगो भी फ्रूट है तो इसे फ्रूट वाले बॉक्स में लिखेंगे। लेडी फिंगर वेजिटेबल है तो इसे वेजिटेबल वाले बॉक्स में लिखेंगे। ग्रेप्स फ्रूट है तो इसे फ्रूट वाले बॉक्स में लिखेंगे। पोटैटो वेजिटेबल है। तो ये सारे टॉपिक्स बच्चों को ईवीएस में यूकेजी में पढ़ाए जाते हैं। आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।